कश्मीरी चाय बनाने का बहुत ज़्यादा आसान तरीका आज मैं आपके साथ शेयर करने वाले हूँ कश्मीरी चाय का पॉडर बनाकर आप काफी टाइम तक स्टोर करकर रख सकते हैं सरदियों में कश्मीरी चाय बहुत ज़्यादा पी जाती है अब आप कम बजेट में कश्मीरी चाय बनाकर और इसे काफी चाम तक इस्टोर करकर रख सकते हैं सबसे पेले पेन में एक टेबल स्पून जितने मैंने सौंफ ली है तीन से चार अदद में इसमें स्टार्स एट कर दूँगी ये गरम मसाला होता है 6-7 अदद मैं इसमें लॉंग एट कर रही हूँ 6-7 अदद मैं इसमें हरी लैचिया एट कर दूँगी अब कुछ टुकड़े मैं इसमें डालचिनी के एट कर रही हूँ इन तमाम चीजों को हलकी आँच पे थोड़ा सा सेक ले इसे इसमें खुश्पु पेदा हो जाएगी जो आपकी चाय में बहुत ज़दा अच्छा फिलेवर लाएगी 2-3 मिनट तक हलकी आँच में इसे सेक लिया है अब मैं इसे मिक्सी जार में डाल दूँगी और इसका पॉडर बना दूँगी कश्मीरी चाय जो है वो बहुत ज़दा मेंगी मिलती है अगर आप इस तरह बना कर आसानी से इसे स्टॉप करकर पी रख सकते हैं इसका जो है मैं पॉडर बना दूँगी इसको अची तरीके से मिक्स करने के बार गरम मसाला का जो है पॉडर बन चुका है अब प्लेट में एक छणी आपको रखनी होगी छणी से जो इसके बड़े से जरात है वो आसानी से निकल आएंगे इसका जो पॉडर रहे है उसे आप अची तरीके से चान ले बहुत ही ज़्यादा कम बजेट में आसानी से आप कश्मीरी चाय आप बना सकते हैं घर में अब मैंने कश्मीरी चाय का एक पैकेट लिया है जो आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएगा ये पिकेट आपका 50 रुपे का मिलेगा तो बहुत ही जादा कम बजेट में कश्मीरी चाय आप बनाकर रिस्टोर का करक सकते हैं ये जो कश्मीरी चाय है इसमें एट करनी होगी 6-7 ट्रेवर इसमों जितनी मैंने कश्मीरी चाय इसमें एट कर दी है अब इसे हाथों की मदल से मिक्स करना होगा अब फिर से मैं इसे मिक्सी के जार में डाल दूँगी और इसका पॉडर बना दूँगी अगर आप इस रेसिपी को step by step follow करेंगे तो गश्मीरी चाय का पॉडर काफी time तक आप यूज़ कर सकते ही अब मिक्सी जार को बन करने के बाद इसको मैं 2-3 मिनट तक जलाओंगी जिससे इसका पॉडर बन जाएगा तब मैं इसके जार को खोल दूँगी इस तरह का मिक्सीर मुझे चाही है अब मैंने इसके उपर फिर से चानी रखी है चानी की मदब से मैं इसे चान लूँगी जब आप इस कश्मीरी चाय को ट्राइ करेंगे तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताएगा कि यह आपकी किस तरह बन कर त्यार हुई थी क्योंकि घर के बहुत ज़्यादा मज़ेदार मसाले मैंने इसमें डाले ही इसे चानी की मदब से चानने के बाद कुछ इसमें चीज़े एट करनी होगी अब मैंस में तीन से चाट टेबल इस्पून जितना शुगर का पॉडर एट कर दूँगी अगर आप शुगर के पेशन्ट है तो आप इसे स्किप भी कर सकते है तीन से चाट टेबल इस्पून जितनी मैंस में शुगर का पॉडर एट कर रही हूँ शुगर एट करने के बाद अब मैंस में मिक्ट पॉडर एट कर रही हूँ तकरीबन तीन टेबल इस्पून जितना किसी बिरंट का भी आप लेख सकते हैं एक टी स्पून जितना मैं इसमें पिंक फूट कलरेट कर दूँगी अब इसे मिक्स करना होगा फिर से मैं इसे मिक्सी के जार में डाल दूँगी ताकि तमाम चीजें जो हैं अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं यह कश्मीरी चाय बहुत जादा मज़ेदार बनने वाली है और इसका पॉडर जो है वो काफी मिक्तार में बनकर त्यार होगा अब मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है और इसका फाइनल लुक आप देख सकते हैं कश्मीरी चाय का पॉडर जो है वो बिलकुल बन कर त्यार हो चुका है अगर आप इसे एर टाइट बन करकर रखते हैंगे तो काफी टाइम तक आप इसे स्टोर करकर रख सकते हैं अब मैं इसे प्लेट में निकाल रहे हूँ ताकि इसका फाइनल लुक आप देख सके बहुती जदा अच्छी खुश्बू इसकी आ रहे है कश्मीरी चाय का पॉडर जो है वो बन कर त्यार हो चुका है अब मैं आपको इसकी चाय बना कर दिखाओंगी ताकि आप देख सके कि कश्मीरी चाय कितनी मज़ेदार बन कर त्यार हुई है किसी भी एर टाइट कंटेनर में आप इसे बन करकर रख सकते हैं अगर आप कश्मीरी चाय बाहर से पिएंगे तो आपको मेंगी मिलेगी घर में आसान चीज़ों से अब आप कश्मीरी चाय बना सकते हैं अब इस के वो बनाने का तरीकेकर ये है कि आप एक पैन में थोड़ा सा मिल्क एट करदे अगर आप चाहिए तो इसे गरम पानी में भी बना सकते हैं कि मैंने इसमें पॉर्डर वाला मिल्क इस्तमाल किया है लेकिन ये इस मिल्क में बहुत ज़्यादा अच्छा फ्लेवर लाएगी मिल्क जब उबलने लगेगा तब मैं इसमें डे टेबल स्पून जितना कश्मीरी चाय का पॉर्डर डाल दूँगी अब देख सकते हैं अगर आपके पास इस तरह का पॉर्डर बना होगा तो आसानी से आपकी कश्मीरी चाय बन जाएगी और बहुत ज़्यादा मज़ेदार फ्लेवर लाती है और सरदियों में कश्मीरी चाय बहुत ज़्यादा पी जाती है असानी से कश्मीरी चाय के पॉर्डर को आपको अच्छी सब्सक् Lindang hätten सब्सक्राइब कुना है नहीं अपनते हैं तो पहें तर्थ दो मुद्जाइर जो खब हैको एक्षि कि उसमेडार नियुक्त धायो कि आदे डिए जो बनraszam्ते कुछ तको वे हम चेकुकि है और कश्मीरी चाय में जो है वो ड्राइफुर्ट डाल के पीते हैं तो इसमें थोड़ी से मैं बादाम कटी हुई एट कर रही हूँ अगर आप चाहें तो और ड्राइफुर्ट भी इसमें डाल सकते हैं और इसका फाइनल लुक आप देख सकते हैं कितनी मज़ेदार और अच्छे तरीके से कश्मीरी चाय बन का त्यार चुकी है अगर आपको इसकी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे पेच को ज़र सब्सक्राइब कर दें अल्ला आफिस